हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो कि मैं आज आपको कौन सी कहानी सुनाने जा रही हूँ? तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है चालाक बंदर और मूर्ख बिल्लियाँ। एक जंगल में दो बिल्लियाँ रहती थीं। एक का नाम था सिया और एक का नाम था चिया। वो दोनों बड़ी ही अच्छी दोस्त थीं। वो दिन भर साथ में घूमती फिरती, उछलती कूदती रहती थी। एक दिन वो दोनों खाने की तलाश में इधर उधर घूम रही थीं। तभी अचानक उन्हें एक रोटी दिखाई दी। तो दोनों उस रोटी की तरफ दौड़ पड़ी। सिया बोली, इसे मैंने पहले देखा था, ये मेरी है। चिया भी बोली, इसे मैंने पहले देखा था, ये मेरी है। और दोनों में इसी बात के कारण लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। उसी समय वहाँ से एक बंदर जा रहा था। तो दोनों बिल्लियों ने उससे कहा कि भैया, तुम हमारा फैसला करो कि रोटी किसको मिलनी चाहिए। तो बंदर ने कहा कि जब तुम दोनों को रोटी साथ में ही दिखी थी तो इस पर किसी एक का हक नहीं हो सकता, इसका तो बंटवारा होना चाहिए। बंदर ने कहा, लाओ ये रोटी मुझे दे दो, मैं इसके दो बराबर हिस्से कर दूंगा और दोनों को एक एक हिस्सा दे दूंगा। तो बिल्लियों ने उसको अपनी रोटी दे दी। अब बंदर के मन में रोटी को देखकर लालच आ गया और उसे एक चालाकी सूझी। बंदर ने चालाकी से रोटी के दो टुकड़े किए। उसने दोनों टुकड़ों को बारी बारी देखा, फिर कहने लगा, अरे ये टुकड़े तो बराबर नहीं हुए, एक टुकड़ा दूसरे से बड़ा है। और उसने बड़े टुकड़े में से थोड़ा हिस्सा खा लिया, तो फिर बड़ा हिस्सा छोटा हो गया और फिर से बराबर नहीं हुए। इसी तरह वह बारी बारी से अपनी चालाकी से ऐसा ही करता गया और अंत में केवल एक ही टुकड़ा बचा। ये सब देखकर बिल्लियों ने कहा, हमें नहीं करवाना कोई फैसला, तुम हमारी रोटी वापस दो। तो उनकी बात सुनकर बंदर हंस पड़ा और बोला, ओ हो हो, अब भला इतना छोटा टुकड़ा मैं तुम्हें कैसे दे सकता हूँ, इसे तो मैं ही रख लेता हूँ। ऐसा कहकर बंदर ने रोटी का आखिरी टुकड़ा भी खा लिया और वहाँ से भाग खड़ा हुआ। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हमें अपने लड़ाई झगड़े खुद ही निपटा लेने चाहिए। दो लोगों की लड़ाई का फ़ायदा कोई तीसरा उठाता है, जैसे कि इस बंदर ने उठाया। Bye bye.